10,000 वर्ग किलोमीटर का इलाका खंगाला टाइटैनिक का मलबा कनाडा के न्यूफाउंडलैंड के सेंट जॉन्स के दक्षिण में 700 किलोमीटर दूर है। हालाँकि ये बचाव और खोजी अभियान अमेरिकी शहर बोस्टन से चल रहा है। अमेरिकी कोस्ट गार्ड ने कहा है कि पनडुब्बी की सहायता वाला जहाज पोलर प्रिंस और डीप एनर्जी गहरे समुद्र में खोजी अभियान जारी रखे हुए हैं। कोस्ट गार्ड ने बताया है कि कनाडाई पी थ्री ऑनरोरा विमान ने इलाके में सोनार से खोजबीन की है और उसने मंगलवार की सुबह तक 10,000 स्क्वायर किलोमीटर को खोजा है। मंगलवार को ही फ्रांस के समुद्र मामलों के मंत्रालय ने अपने अटलांटे जहाज को भी खोजी अभियान में लगाया है। इस जहाज के पास अपना एक रोबोट है जो समुद्र में मदद करेगा। गायब हुई ओशनगेट कंपनी की टाइटन पनडुब्बी में बीते साल सीबीएस के पत्रकार डेविड पॉग ने सफर किया था और वो टाइटैनिक के मलबे तक गए थे। उन्होंने बीबीसी से कहा कि सपोर्ट शिप पनडुब्बी के ऊपर होता है और दोनों आपस में टेक्स्ट मैसेज भेजने में सक्षम होते हैं। जीपीएस या रेडियो सिस्टम से बातचीत गहरे पानी में नहीं हो पाती है। पॉग ने यह भी कहा कि पनडुब्बी में बैठे लोग खुद भी बाहर नहीं निकल सकते हैं, क्योंकि पनडुब्बी को बाहर से मजबूती से सील किया हुआ होता है। आम पनडुब्बी से कैसे अलग है? ये सबमर्सिबल पनडुब्बी एक आम पनडुब्बी से अलग कैसे है? National Oceanic and Atmospheric Administration के अनुसार एक पनडुब्बी किसी तट से स्वतंत्र तरीके से खुद आ और जा सकती है, जबकि एक सबमर्सिबल पनडुब्बी के पास बहुत सीमित ताकत होती है और उसे समुद्र के नीचे जाने और ऊपर आने के लिए एक जहाज की जरूरत होती है। इसके साथ ही यह भी तथ्य है कि समुद्र के नीचे तलहटी में रोशनी बिल्कुल गायब रहती है। ओशन गेट ने अपनी वेबसाइट पर बताया है कि उसके पास तीन पनडुब्बियां हैं, जिनमें से केवल टाइटन ही टाइटैनिक के मलबे के पास पहुँचने में सक्षम है। इस पनडुब्बी का वजन 10,432 किलोग्राम है और वेबसाइट की माने तो ये 13,100 फुट की गहराई तक जा सकती है। आठ दिन की इस यात्रा के लिए ढाई लाख डॉलर यानी टू करोड़ रुपए से भी अधिक राशि की टिकट खरीदी जाती है। इस यात्रा के जरिए टाइटैनिक के मलबे को समुद्र में 3800 मीटर नीचे जाकर देखा जा सकता है। बीते सप्ताह हार्डिंग ने सोशल मीडिया पर लिखा था कि न्यूफाउंडलैंड में बीते 40 सालों में बेहद कड़ाके की सर्दियों के बाद ये साल 2023 में टाइटैनिक तक पहुँचने का पहला और इकलौता मानवीय मिशन है। उन्होंने लिखा, मौसम खुल चुका है और हम कल डाइव की कोशिश करने जा रहे हैं। ओशन गेट ने कहा है कि वो एक्सप्लोर करने वाली अपनी एक सबमर्सिबल से संपर्क स्थापित नहीं कर पा रही है, लेकिन उसका पूरा ध्यान सबमर्सिबल के क्रू और उनके परिवार पर है। कंपनी ने आगे कहा, सबमर्सिबल से वापस संपर्क स्थापित करने के लिए कई सरकारी एजेंसियों और डीप सी कंपनियों से मिल रही इस व्यापक मदद के लिए हम आभारी हैं। ये कार्बन फाइबर से बनी पनडुब्बी है जो न्यूफाउंडलैंड के सेंट जॉन्स से यात्रा शुरू करती है और मलबे तक जाती है। समुद्र में उतरने से लेकर वापस ऊपर आने में इसमें तकरीबन आठ घंटों का समय लगता है। वेबसाइट के अनुसार इस साल एक यात्रा जारी है, जबकि जून 2024 में दो और यात्राएँ होनी हैं।
साल 1912 में दुनिया के सबसे बड़े जहाज टाइटैनिक ने ब्रिटेन के साउथैम्पटन से न्यूयॉर्क की अपनी पहली यात्रा शुरू की थी, लेकिन वो एक हिमखंड से टकरा गया। इस जहाज में सवार 2200 में से 1500 से अधिक लोगों की मौत हो गई थी। इस जहाज का मलबा पहली बार 1985 में खोजा गया था। आम पनडुब्बी से कैसे अलग है? ये सबमर्सिबल पनडुब्बी एक आम पनडुब्बी से अलग कैसे है? National Oceanic and Atmospheric Administration के अनुसार एक पनडुब्बी किसी तट से स्वतंत्र तरीके से खुद आ और जा सकती है, जबकि एक सबमर्सिबल पनडुब्बी के पास बहुत सीमित ताकत होती है और उसे समुद्र के नीचे जाने और ऊपर आने के लिए एक जहाज की जरूरत होती है। इसके साथ ही यह भी तथ्य है कि समुद्र के नीचे तलहटी में रोशनी बिल्कुल गायब रहती है। ओशन गेट ने अपनी वेबसाइट पर बताया है कि उसके पास तीन पनडुब्बियां हैं, जिनमें से केवल टाइटन ही टाइटैनिक के मलबे के पास पहुंचने में सक्षम है। इस पनडुब्बी का वजन 10,432 किलोग्राम है और वेबसाइट की माने तो ये 13,100 फुट की गहराई तक जा सकती है। आठ दिन की इस यात्रा के लिए ढाई लाख डॉलर यानी टू करोड़ रुपए से भी अधिक राशि की टिकट खरीदी जाती है। इस यात्रा के जरिए टाइटैनिक के मलबे को समुद्र में 3800 मीटर नीचे जाकर देखा जा सकता है। बीते सप्ताह हार्डिंग ने सोशल मीडिया पर लिखा था कि न्यूफाउंडलैंड में बीते 40 सालों में बेहद कड़ाके की सर्दियों के बाद ये साल 2023 में टाइटैनिक तक पहुंचने का पहला और इकलौता मानवीय मिशन है। उन्होंने लिखा, मौसम खुल चुका है और हम कल डाइव की कोशिश करने जा रहे हैं। ओशन गेट ने कहा है कि वो एक्सप्लोर करने वाली अपनी एक सबमर्सिबल से संपर्क स्थापित नहीं कर पा रही है, लेकिन उसका पूरा ध्यान सबमर्सिबल के क्रू और उनके परिवार पर है। कंपनी ने आगे कहा, सबमर्सिबल से वापस संपर्क स्थापित करने के लिए कई सरकारी एजेंसियों और डीप सी कंपनियों से मिल रही इस व्यापक मदद के लिए हम आभारी हैं। ये कार्बन फाइबर से बनी पनडुब्बी है जो न्यूफाउंडलैंड के सेंट जॉन्स से यात्रा शुरू करती है और मलबे तक जाती है। समुद्र में उतरने से लेकर वापस ऊपर आने में इसमें तकरीबन आठ घंटों का समय लगता है। वेबसाइट के अनुसार इस साल एक यात्रा जारी है, जबकि जून 2024 में दो और यात्राएं होनी हैं। साल 1912 में दुनिया के सबसे बड़े जहाज टाइटैनिक ने ब्रिटेन के साउथैम्पटन से न्यूयॉर्क की अपनी पहली यात्रा शुरू की थी, लेकिन वो एक हिमखंड से टकरा गया। इस जहाज में सवार 2200 में से 1500 से अधिक लोगों की मौत हो गई थी। इस जहाज का मलबा पहली बार 1985 में खोजा गया था।